माफ करना बापू आखिर तुमको तुम्हारे प्राइवेट टेलफून नंबर पर लपेट ही लिया क्या करें मजबूरी थी क्योंकि तुमसे बात करना बहुत जरूरी था सुनाए कि वर्सवा बीच पर 20 लाग का माल पुलिस पकड़ेगी और पुलिस को लपेटे में डाल कर दूसरी तरफ से तुम दो क्रोड का माल हजन कर जाओगे ना बापू ना ऐसा मत करना क्यूंकि पिछले महीने तुमने हमारा एक क्रोड का माल लपेट लिया था अब हमारी बारी है हम कुत्तों से बात नहीं करते शेर की दाढ़ तो पहचानते हो ना राना ठीके बोटिया नोशने वाला गीदर गला खाने से शेर नहीं बन जाता राना ठीके एंट का जवाब पत्थर से देना जानता है बिना बताए मिलावट की जाती है माल नहीं उठवाया जाता इसलिए पहले इतला दे रहा हूँ के बीस लाग का माल पुलिस को मिलेगा और दो करोड का मैं ले जाओंगा राना का माल तो बड़ी शान से राना तक पहुंचेगा डीके ले जाने की बात पर बूल जाओ अगर तुमने गलती से उसे कहीं देख भी लिया तो हम तुम्हें ऐसी माउट मारेंगे तुम्हारे आने वाली नसलों की मींग भी उस माउट के खाफ से उड़ जाएगी बड़े भाई हमें ये तो मालूम है कि राना का माल पुलिस कहां ले पेटेगी लेकिन हमें ये नहीं मालूम कि राना का माल उत्रेगा का